Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको क्लास 12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का जो चैप्टर हमारा चल रहा है RETIREMENT OF A PARTNER, उसका प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 32 कराने जा रहा हूँ from the book of T S Grewal से। स्टूडेंट्स, ये है मेरे पास लेटेस्ट एडिशन, 32nd क्वेश्चन ये लिखा हुआ है। उसमें क्वेश्चन में है कि कनिका, दिशा, कबीर पार्टनर्स हैं, two is to one is to one में उनकी ये बैलेंस शीट गिवन है 31 मार्च 2016 की। ओके जी, और साथ में हमें क्या गिवन है कि और रिटायर्ड हुई है 1 अप्रैल 2016 को। For the purpose, for this purpose following adjustment pass करनी है। पहली तो गुडविल से रिलेटेड है, नेक्स्ट टू है रिवैल्यूएशन से रिलेटेड, और जो अमाउंट कनिका को ड्यू होगा वो लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर देना है। और क्या प्रिपेयर करने को बोला है उसने, revaluation account, partners capital account and balance sheet. तो चलिए हम इस क्वेश्चन को करते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें बनानी है हमेशा की तरह रिवैल्यूएशन अकाउंट। तो चलिए मेरे साथ बनाइए रिवैल्यूएशन अकाउंट। तो क्वेश्चन नंबर 32, ठीक है जी, तो ये आ जाएगा रिवैल्यूएशन अकाउंट। ओके जी, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट बहुत सिंपल है, इसमें इसको करते हैं अभी। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा पहली एडजस्टमेंट क्या, गुडविल की, दूसरी है कि fixed assets were to be increase to 3 lakh, और ऑलरेडी कितनी है 2,40,000 की, तो 60,000 की आ जाएगी। बाय फिक्स्ड एसेट्स ये कितने की है, 60,000 की बढ़ गई, 60,000 की बढ़ गई ना। और उसके बाद क्या करना है, स्टॉक क्या कह रहा है, स्टॉक 120% तक ले जाओ, ठीक है, तो इसका मतलब 20% बढ़ाना है। बाय स्टॉक कितना आ गया, 20,000, 20,000, तो ये कितना बढ़ गया, 80,000 का। तो यहाँ पे आ जाएगा to gain on realisation, to gain transferred, revaluation, sorry, gain transfer to gain on revaluation transferred to partners capital accounts, ठीक है जी। तो रीवैल्यूएशन का ये 80,000 का प्रॉफिट आ गया, आपने वहाँ चेक भी कर लिया होगा। ये देखिए, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, नाम है उनके कनिका, दिशा और कबीर, दो बाई चार, एक बाई चार और एक बाई चार, अस्सी हज़ार ये आ गया ईच, ठीक है जी। तो 80,000 का ये 40,000, ये 20,000 और ये 20,000 आ गया, ठीक है जी। इस रेशो में हमने बांट देना है। तो चलिए अब हम आगे बनाते हैं उन तीनों के पार्टनर के capital accounts. तो पार्टनर के capital account बनाने के लिए आपको फॉर्मेट पता है कैसे बनना है। इस तीनों फॉर्मेट, अ, फॉ-, पार्टनर्स का इकट्ठा फॉर्मेट बना लीजिए।
ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पे आ जाएगा पार्टनर्स capital accounts, ठीक है जी, ये डेबिट ये credit, particulars Kanika, Disha, Kabir, particulars Kanika, Disha, Kabir, by balance brought down. By balance brought down में कितना है हमारे पास? दो लाख का, एक लाख का और अस्सी हज़ार का। दो लाख का, एक लाख का और बैलेंस अस्सी हज़ार का। उसके बाद हम क्या ट्रांसफ़र करेंगे? रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट, बाय रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट कितना है? चालीस हज़ार, बीस हज़ार और बीस हज़ार। और उसके बाद आपको क्या ट्रांसफ़र करना है? P and L. To P and L asset side में देखिए लॉस पड़ा हुआ है ना डेबिट साइड में, उसको भी ख़त्म करना है क्योंकि वो डेबिट बैलेंस है ना, तो ये भी हाफ हो जाएगा इसका दस और ये पाँच और पाँच, उन, उनकी ओल्ड रेशो में हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो चलिए अब हम कैलकुलेट करेंगे गुडविल। गुडविल कैसे कैलकुलेट करेंगे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे गुडविल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मैं वर्किंग यहाँ कर देता हूँ आपको। गुडविल करनी है two years purchase of three years average profit, ये उसने बोला है हमें कैलकुलेट करने को। तो दो इंटू तीन साल का एवरेज प्रॉफिट, पहले साल का कितना गिवन है एक लाख का, दूसरे साल का एक लाख तीस हज़ार का, और तीसरे साल का जो करंट ईयर है, मतलब करंट ईयर तो हमारा बीस हज़ार का माइनस का लॉ, वो तो लॉस आ जाएगा, तो ये तीन साल का है क्योंकि तीसरे साल का अलग से नहीं गिवन, वो करंट ईयर का लॉस है, उसी को ही हम इसमें प्लस करेंगे। वो अलग बात है, होना, होना ये एवरेज कैलकुलेट करने के लिए प्लस ही करना होता है, लेकिन लॉस होने की वजह से वो मैथमेटिकली साइन नेगेटिव कहा जाता है। तो दो तीस, ये आ गया दो तीस में से बीस गया दो लाख दस हज़ार, दो लाख दस हज़ार डिवाइडेड बाय तीन, तो ये आ गया सत्तर दूना एक सौ चालीस, एक लाख चालीस हज़ार का आ गया। और नाउ कौन रिटायर है हमारा? कनिका। कनिका का शेयर कैलकुलेट कर लो, कनिकाज शेयर एक लाख चालीस हज़ार इंटू दो बाई चार, तो उसका शेयर कितना आ गया सत्तर हज़ार, which is to be divided equally, क्योंकि गेन दोनों का इक्वली है, क्योंकि two is to one is to one की रेशियो है, ये चला गया तो दोनों में क्या बचा, इक्वली तो बचा ना, तो इसका मतलब थर्टी फाइव थाउजेंड ईच हमें क्रेडिट कर देना है दोनों पार्टनर्स को, रिमेनिंग पार्टनर्स को। ये आ जाएगा gain, gain of remaining partners, ठीक है। तो उसकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी, कनिकाज कैपिटल, कनिका के कैपिटल को क्रेडिट करना है टू कनिकाज कैपिटल, ये आ जाएगा सेवेंटी थाउजेंड, ओके। और उसके बाद क्या है, दिशाज capital account को डेबिट करना है, दिशाज capital account debit, और साथ में क्या है, Kabir's capital account, Kabir's capital account debit, तो ये पैंतीस हज़ार ईच आ जाएगा। इस एंट्री की अब हमने पोस्टिंग कर देनी है यहाँ पे, बाय बोलो बाय दिशा करके आ जाएगा यहाँ दिशाज कैपिटल और बाय कबीर्स कैपिटल पैंतीस ईच करके, इसको तो पूरा सत्तर हज़ार मिल जाएगा। और यहाँ पे ब्लैंक कर लो ताकि पता चले कि इसमें कोई एंट्री नहीं है। और यहाँ पे आ जाएगा कनिका से, कनिका के capital account को यहाँ दोनों से डेबिट हो जाएगा पैंतीस हज़ार ईच। तो अब हम क्या करेंगे, इनके बैलेंसेस निकाल लीजिए। ओके, बैलेंस कनिका का तो लोन अकाउंट उसने हमें बता ही दिया है, तो वो हम यहाँ लिखेंगे टू कनिकाज लोन अकाउंट, ये उसकी बैलेंसिंग फिगर है। और बाकियों के लिए क्या आ जाएगा, बाकी दोनों के लिए बैलेंस कैरी डाउन। तो ये आ गया आपका, ये पहले इसका कैलकुलेट कर लो, ये सिंपल है, एक लाख, एक लाख में से चालीस गया तो साठ हज़ार, ये आ गया इसका बैलेंस, ये इनके लिए बैलेंसिंग फिगर है। और एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार में से चालीस गया तो अस्सी हज़ार, ये दूसरे का capital account का बैलेंस है, साथ के साथ आप बुक से मिलाते जाइए, यही एंट्री है। ओके, और ये आ गया दो चालीस, चालीस और सत्तर तीन दस, तीन लाख दस हज़ार माइनस दस हज़ार में इसका लोन आ जाएगा तीन लाख का। लोन कितने का आ जाएगा बेटे, तीन लाख का, ठीक है जी। ओके, चलिए अब हम आगे बात करते हैं balance sheet बनाने की।
balance sheet बनाने के लिए जो रिमेनिंग PARTNER है रह गए हैं उनकी अब balance sheet बनेगी ना आफ्टर RETIREMENT, तो उसमें एंट्रीज जो आएंगी वो हमें एडजस्टमेंट्स के बाद वाली सारी accounts उठाने हैं। पहले लाइबिलिटी साइड पे देखिए, लाइबिलिटी साइड में क्या है, क्रेडिटर्स हैं और तो कुछ उसमें चेंज हुआ ही नहीं था। क्रेडिटर्स, ट्रेड क्रेडिटर्स कितने के हैं बेटे, 53,000 के, वो एज इट इज़ लिख लीजिए, उसमें कुछ चेंज नहीं हुआ। उसके बाद employees provident fund, employees provident, provident fund 47,000। और क्या आएगा, फिर capital accounts आ जाएंगे दोनों के capital accounts, क्योंकि अब capital account किसका आएगा, सिर्फ दिशा का और कबीर का, बिकॉज कनिका का तो लोन अकाउंट आएगा। तो दिशा का क्या आएगा अकाउंट, यहाँ 80,000 और यहाँ 60,000। नीचे बैलेंस मिला लीजिए, यही बैलेंस हमने कैलकुलेट करे थे capital account के, ठीक है जी। और यहाँ आ जाएगा कबीर्स लोन अकाउंट, ये कितने का आ जाएगा, 3 लाख का। ये कितने का आ जाएगा, 3 लाख का, ठीक है जी, 5,40,000। उसके बाद इस तरफ क्या आएगा, बैंक, बैंक आ जाएगा नो चेंज 60,000, डेटर्स नो चेंज अगेन 60,000, और उसके बाद स्टॉक 1,20,000। स्टॉक कितना है, 1,20,000, बिकॉज 1 लाख में 20,000 ऐड कर दिया ना, ओरिजिनल कितना था बेटे 1 लाख, और 20,000 हमने क्या करना है, ऐड कर देना है ना उसमें, ठीक है। तो ये एंट्री आ जाएगी। उसके बाद क्या है आपके पास, फिक्स्ड एसेट। फिक्स्ड एसेट उसने हमें पहले बता दिया कि 3 लाख करनी है, वो तो 60,000 का इम्पैक्ट हमने बढ़ा के ले ही लिया था। तो ये कितना आया अब यहाँ पे 120, 120, 240, 240 और 5, तीन लाख, अ, पाँच लाख चालीस हज़ार। तो ये हमारा टैली हो गया, बस यही हमें करना था। तो इसी के साथ स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है और मैं ये वीडियो भी यही कंक्लूड करता हूँ। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा सारा, ठीक है जी। आप बाकी क्वेश्चंस के लिए मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें और वीडियोस देखते रहें। ओके जी, डन।